तो तो मैं व्लोग में आपको विलकम करते हैं तो यार आज के बारे में में आपको बताओंगा मेरी ना कल राथ जो मेरी जो है की जो है वो मैरे से ना इंपना वह थो गई थी अपना रोटेट में हो रही थी जैंब है तो यह न चावी गुम हो जाती है अगर आपकी यूखे में तो आपको क्या करना चाहिए तो आपको आपको अनसर इनका दूँगा क्योंकि यार मेरी बिना अकल रात जो ना चावी गुम हो गई थी तो काफी ना वो मुझे दिक्कत हो गई थी लोक खॉल के देता है तो मैंने उनको भी बुलाया तो अगर ने उनको क 언제 को अलब करनी पड़ती हैं अब हमारे पास बैद किसी बी टैंप जो आ जाताएं या फिर आपको वहां में पर जया पार के होती है बनी होती है उसके आपको ओनलाइन कॉल करनी होती है तो वह लोग आते हैं आपके घर में तो वह भी आपसे ना तीस से चालीस हजार पाकस्तान ही ले लेते हैं पेसे एक घंटे के अगर दो घंटा हुआ तो उसके हिसाब से आप मल्टिप्लाइ करते जाएं अगर आपकी एक चाबी घुम हो जाती है यहां तो फिर आपका डॉर ना किसी भी कंडिशन की वजह से लोग हो जाता है तो तो य सर्दी की वज़े से यह जाम हो जाते हैं तो आपको डव्यूटी-फोटी-उयल होता है तो वह आप इस प्रेय उनमें कर दें जो सोकेट होता है लॉक का उसमें डव्यूटी-फोटी-उयल लगा दे उसको दो मिनिट छोड़ने के बाद आप जब की रोटेट करेंगे तो वह रोटेट हो जाएगी मतलब आपका डॉर खुल जाएगा अगर यह कंडिशन है अगर कि आपके पास चाबी वगेरा गुम हो गई यह तो आप सर्च करें कोई देशी बंदा है जो डॉर लोग कर सकता है क्योंकि देशी बंदे कम पैसे लेंगे तो मेरे पास मेजर सिटी अगर जाएगा जबेंद आखिए में रहता हूं तो वहाँ पे काफी देशी रहते हैं तो मेंने ना उनको पर कर दी मेरा डॉर लोग हो गया तो उन्होंने कोई बंदा आरेंज कर दिया मेरे लिए उन्होंने पेसे भी कम लिए और दस-पंदरा मिनट के अंदर अन्दर उन तो आप यही सोलुशन है कोई देशी बंदा देखो जो आपको ना सस्ते में काम करके दे वरना यह गोरिल हो गें वह आप से तीस से चाली से जार ले लेंगे तो यह आज की कहानी थी तो मिलते नेक्स व्लॉग में थेंक्यू